नमस्कार। तो <clears throat> आज हम लोगों को देखना है, कल की क्लास जो हम लोगों ने देखी थी, हमने लेजिस्लेटिव काउंसिल और लेजिस्लेटिव जो असेंबली है उसके बारे में बेसिक चीज़ें हम लोगों ने देखी हुई थी। आज जो हम लोगों को देखना है लेजिस्लेटिव काउंसिल का कंपोजिशन कैसे है, यानी कि यहाँ पर जो विधान परिषद होती हैं, जहाँ पर भी उनका सृजन होता है तो विधान परिषद में सदस्य कैसे निर्वाचित किए जाते हैं, इनके बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो एक तो हम लोगों ने कल तक बात किया था कि total number of members in the legislative council of a state having such a council shall not exceed one third of the total number of members in the legislative assembly of that state. राज्य विधानसभा के एक तिहाई सदस्यों से अधिक विधान परिषद के सदस्यों की संख्या कहीं भी नहीं हो सकती। जिस भी राज्य में विधान परिषद होगा वहां पर विधानसभा के एक तिहाई, जितना विधानसभा की सदस्य संख्या है उसके अधिक से अधिक एक तिहाई सदस्य वह विधान परिषद में हो सकते हैं और किसी भी स्थिति में यह 40 से कम नहीं होना चाहिए। ये यहां पर एक प्रावधान बनाया गया है। दूसरी चीज यहां पर बोला गया है कि जो total number of members of legislative council हैं वो कैसे इलेक्ट किए जाएंगे। तो इनमें बताया गया है कि पहला तो बताया गया है कि one third shall be elected by electorates consisting of members of municipality, district boards and such other local authorities in the state. यानी कि लोकल बॉडीज के थ्रू स्थानीय निकायों के द्वारा, मान लीजिए जैसे उत्तर प्रदेश में विधान परिषद में 100 सदस्य हैं तो 100 सदस्यों में एक तिहाई सदस्यों का चुनाव वह स्थानीय निकायों के माध्यम से किया जाएगा। स्थानीय निकायों का मतलब यहां पर म्यूनिसिपैलिटीज से है, डिस्ट्रिक्ट बोर्ड से है और अन्य जो पंचायती या अन्य संस्थाएं हैं उनसे यहां पर है। तो एक तिहाई सदस्यों का चुनाव ये लोग करेंगे। फिर बोला गया है कि वन ट्वेल्व यानी वन ट्वेल्थ यानी एक बटे बारहवां जो हिस्सा है वह उसका चुनाव यहां पर उन लोगों के द्वारा किया जाएगा जो कि उस स्टेट में रिसाइड कर रहे हैं, यानी वहां पे रह रहे हैं, निवास कर रहे हैं और कम से कम पिछले तीन वर्षों से वो ग्रेजुएट हैं किसी भी यूनिवर्सिटी से, भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी से जो है वो अगर स्नातक हैं, पिछले तीन वर्ष हो चुके हैं स्नातक हुए और उस राज्य में जहां पर विधान परिषद में सदस्यों को चुना जाना है <clears throat> अगर उस राज्य के वो निवासी हैं तो विधान परिषद के एक बटे बारह सदस्यों का चुनाव ऐसे लोगों के द्वारा किया जाएगा जो उस राज्य के निवासी और पिछले तीन वर्षों से स्नातक वहां पर हैं। आगे बोला गया है कि एक बटे बारह सदस्य उन लोगों के द्वारा चुने जाएंगे जो कि पिछले तीन वर्षों से टीचिंग में इंगेज हैं, यानी जो शिक्षक हैं और ऐसे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में पढ़ा रहे हैं राज्य के जो आ, कि सेकेंडरी स्कूल के नीचे नहीं है, यानी सेकेंडरी स्कूल और उसके ऊपर के इंटरमीडिएट स्कूल और उसके ऊपर के जो शिक्षक हैं वो लोग विधान परिषद के चुनाव में भाग लेते हैं।
और अंतिम में ये बोला गया है कि वन थर्ड मेंबर जो हैं वह legislative assembly of the state के द्वारा चुने जाएँगे, जो राज्य की विधानसभा के कुल सदस्य हैं उनके द्वारा एक बटे तीन सदस्यों को चुना जाएगा और रिमाइंडर रिमाइंडर जो हैं शेष जितने लोग बच रहे हैं वो गवर्नर के द्वारा चुने जाएँगे। यानी अगर विधान परिषद की बात की जाए तो विधान परिषद में यहाँ पर बताया गया है कि एक बटे तीन सदस्यों का वन थर्ड मेंबर्स का जो इलेक्शन है वह स्थानीय निकायों के द्वारा किया जाएगा, यानी लोकल बॉडीज के द्वारा किया किया जाएगा। इनमें यहाँ पर जो म्यूनिसिपैलिटी है, नगर पालिका है, यहाँ पर जो है जो डिस्ट्रिक्ट बोर्ड है, जिला बोर्ड है, उनके सदस्य जो होते हैं वो लोग को मत देने का अधिकार मिलता है। अन्य जो हैं स्थानीय जो यहाँ पर प्राधिकारी हैं उनके द्वारा यहाँ पर चुनाव किया जाता है, अदर लोकल अथॉरिटी के द्वारा। ये लोग मेंबर होते हैं और इसके मेंबर जो हैं वो लोग वोटिंग राइट यहाँ पर पाते हैं और एक बटे तीन सदस्यों को चुनते हैं। एक बटे तीन सदस्यों को विधानसभा के सदस्यों द्वारा चुना जाता है, यानी राज्य जो विधानसभा है उस स्टेट असेंबली के इलेक्टेड मेंबर द्वारा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा यहाँ पर एक बटे तीन सदस्यों को चुना जाता है। ये लोग यहाँ पर राइट टू वोट का एक्सरसाइज करते हैं, इनके पास ये राइट रहता है। वन बाई ट्वेल्थ जो मेंबर हैं उनका इलेक्शन जो ग्रेजुएट पिछले तीन वर्षों से स्नातक हैं उनके द्वारा यहाँ पर जो है वह किया जाता है। तीन वर्ष से स्नातक हैं और वो रिसाइड करते हैं, राज्य के निवासी हैं। तो ऐसे में इन लोगों के द्वारा इनको वोटिंग पावर मिलता है और ये एक तिहाई लोगों का, एक बटे बारह लोगों का चुनाव करते हैं। रेस्ट जो वन बाई ट्वेल्व मेंबर्स होते हैं उनका जो इलेक्शन है वह लास्ट थ्री ईयर से, पिछले तीन वर्षों से जो है यहाँ पर जो शिक्षक हैं उनके द्वारा किया जाता है। और ऐसे शिक्षक यहाँ पर जो यहाँ पर देखे जाते हैं कि माध्यमिक शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा या उससे जो है माध्यमिक शिक्षण संस्थान या उससे ऊपर के जो संस्थान है, उससे ऊपर के जो संस्थान हैं, उस ऊपर के शिक्षण संस्थानों में वो शिक्षक हैं, तो उनके द्वारा एक बटे बारह सदस्यों का चुनाव किया जाता है। और रिमाइंडर जो है यानी वन बाई जो है सिक्स बचते हैं। कुल सदस्यों में एक बटे जो छह सदस्य बचते हैं राज्यपाल द्वारा नामांकित होते हैं, गवर्नर के द्वारा यहाँ पर नॉमिनेट किया जाता है, राज्यपाल द्वारा नामांकित किया जाता है। राज्यपाल जो नामांकित करते हैं किन एरिया से करते हैं, तो यहाँ पर प्रेसिडेंट भी जो है राज्यसभा में वह 12 सदस्यों को नॉमिनेट करते हैं। वैसे ही राज्यों में विधान परिषद में एक बटे छह सदस्यों को राज्यपाल के द्वारा नामांकित किया जाता है। ये लोग किन क्षेत्रों से होने चाहिए, तो लिटरेचर से होने चाहिए, ये लोग साइंस से होने चाहिए, आर्ट से होने चाहिए, साहित्य, विज्ञान, कला, एक यहाँ पर और चीज जोड़ा गया है कोऑपरेटिव मूवमेंट, यानी सहकारी आंदोलन से जुड़े होने चाहिए। और इनके साथ साथ यहाँ पर इनको बोला गया है कि ये लोग होने चाहिए वह समाज सेवा से। तो एक नई चीज जो यहाँ पर है, वैसे तो प्रेसिडेंट जो है वह लिटरेचर, साइंस, आर्ट और सोशल सर्विस चार एरिया से बारह लोगों को राज्यसभा में नामांकित करते हैं, लेकिन राज-, राज्यपाल पांच एरिया से एक बटे छह सदस्यों को नॉमिनेट करते हैं विधान परिषद में। तो विधान परिषद के बारे में कोई भी अगर प्रावधान करना है तो उसके उसकी शक्ति पार्लियामेंट के पास है। यह जो विधान परिषद होती है यह एक परमानेंट हाउस होता है, इसका कभी विघटन नहीं होता है। राज्यसभा की भांति यहां भी नियम काम करता है कि हर दो वर्ष के बाद एक तिहाई सदस्य रिटायर्ड होते हैं। प्रत्येक सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष होता है और हर दो वर्ष बाद एक तिहाई सदस्य रिटायर होते रहते हैं, नए सदस्यों का चुनाव होता रहता है। अगर यहां पर मेंबरशिप जो होनी चाहिए उसके लिए क्वालिफिकेशन की बात करें, यानी सदस्यता किनको मिलती है, तो सदस्यता के लिए अर्हता की बात करें तो यहां पर चाहे वह विधानसभा और विधान परिषद हो, उनकी अर्हता ठीक वैसी ही दिखती है जैसे लोकसभा और राज्यसभा के सदस्यों की है। जैसे कि ये भारत के नागरिक होने चाहिए और अगर वह विधानसभा का सदस्य बनना चाहते हैं तो एटलीस्ट 25 ईयर जो है एज इनका कंप्लीट हो चुका हो, 25 वर्ष की आयु यहां पर जो है वह कंप्लीट हो चुकी हो। और अगर विधान परिषद का वह मेंबर बनना चाहते हैं, लेजिस्लेटिव काउंसिल का मेंबर बनना चाहते हैं, तो 30 वर्ष की आयु उनकी क्या हो, कंप्लीट हो चुकी हो। 25 वर्ष की आयु और 30 वर्ष की आयु हो चुकी हो। और साथ ही साथ जो संसद जो है निर्धारित यहां पर करे, अन्य ऐसी अर्हताएं हैं जो संसद द्वारा निर्धारित की गई हो, तो संसद द्वारा क्या निर्धारित किया गया है, तो बिल्कुल किया गया है। जन प्रतिनिधित्व अधिनियम हम बार-बार कहते हैं, लोकसभा राज्यसभा के सदस्यों की अर्हता, राज विधानसभा विधान परिषद के सदस्यों की अर्हता, इनके बारे में जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 में प्रावधान किया गया है। जन प्रतिनिधित्व अधिनियम यह कहता है कि अगर किसी भी राज्य विधान मंडल का आपको सदस्य बनना है तो राज्य विधान मंडल का स्टेट लेजिस्लेचर का, चाहे वह स्टेट असेंबली हो चाहे काउंसिल हो, राज्य विधान मंडल का अगर सदस्य बनना है तो इसके लिए आपका नाम वह राज्य के किसी विधानसभा क्षेत्र के निर्वाचक नामावली में होना चाहिए। यानी कि अगर हमें किसी स्टेट के असेंबली और काउंसिल का इलेक्शन लड़ना है तो मेरा नाम उस स्टेट के किसी लेजिस्लेटिव असेंबली के कंस्टिट्यूएंसी में इलेक्टोरल रोल में रजिस्टर्ड होना चाहिए। तो राज्य जो है, राज्य के किसी विधानसभा क्षेत्र की राज्य के किसी विधानसभा क्षेत्र की निर्वाचक नामावली में हमारा नाम होना चाहिए। जो इलेक्टोरल रोल है वहां पर जो है नामावली में नाम दर्ज होना चाहिए, रजिस्टर्ड होना चाहिए, यहां पर यह बोला गया है। तो वह सिटीजन ऑफ इंडिया हो और लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए 25, काउंसिल के 30 ईयर होना चाहिए और पीपल्स रिप्रेजेंटेशन एक्ट के तहत जिस राज्य का आप चुनाव लड़ना चाहते हैं उस स्टेट के लेजिस्लेटिव असेंबली के किसी कंस्टिट्यूएंसी में आपका नाम दर्ज होना चाहिए। इसलिए अगर किसी दूसरे स्टेट का आप इलेक्शन लड़ना चाहते हैं तो आप नहीं लड़ सकते हैं जब तक कि आपका नाम वहां के कंस्टिट्यूएंसी के इलेक्टोरल रोल में न हो। पार्लियामेंट के इलेक्शन में ऐसा कोई बाउंडेशन नहीं है। आप पार्लियामेंट के इलेक्शन में किसी भी आ, आ, इंडियन जो है इंडिया के किसी भी पार्लियामेंट्री कंस्टिट्यूएंसी में अगर आपका इलेक्टोरल रोल में नाम दर्ज है तो आप कहीं से भी चुनाव लड़ सकते हैं। जैसे नरेंद्र मोदी जी वह बड़ोदरा से भी चुनाव लड़े थे 2014 में, फिर बनारस से भी चुनाव लड़े थे, या राहुल गांधी जी अमेठी से भी लड़े और वायनाड से भी चुनाव लड़े। तो ये संसद के इलेक्शन में वहां पर देखा जाता है। विधानसभा के इलेक्शन में आपको उसी राज्य में चुनाव लड़ना पड़ेगा। अगर बात यहां पर आए कि डिस्क्वालिफिकेशन का क्या तरीका है, सदस्यता की के लिए निरर्हता क्या है, विधानसभा और विधान परिषद के सदस्यों को किन आधारों पर वह डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है, तो इस पर ऑलरेडी हमने जो लोकसभा राज्यसभा में बात की थी सेम चीजें यहां पर फिर से आएंगी। जैसे पहला तरीका है कि राज्यपाल जो है उनको हटाए। आर्टिकल 190 में सॉरी यहां पर पहला बताया गया है कि राज्यपाल द्वारा वह इस भारत के निर्वाचन आयोग की सलाह पर, ध्यान रखिएगा राज्य के निर्वाचन आयोग की सलाह पर नहीं, राज्यपाल द्वारा election commission of India Bharat के निर्वाचन आयोग की सलाह पर इन्हें डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। निर्वाचन आयोग इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के की से कंसल्ट करके किसी को भी डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। अब सवाल है कि राज्यपाल किसी को क्यों हटाएंगे, तो उसके लिए आर्टिकल 191 में जो वहां पर मेंशन्ड ग्राउंड हैं, वर्णित आधार हैं, इन आधारों पर, इन ग्राउंड्स पर जो है वह किसी भी मेंबर को डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। ये आधार यहां पर क्या है, तो पहली चीज है कि लाभ का पद, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट जो है वह न हो, लाभ का पद न हो, पहली चीज ऑफिस ऑफ प्रॉफिट को होल्ड न कर रही हो। दूसरी चीज ये है कि वह विकृत चित्त न हो, वह अनसाउंड माइंड के न हो, विकृत चित्त अगर लाभ का पद हो तो उन्हें हटाया जा सकता है, विकृत चित्त हो तब हटाया जा सकता है। ये दिवालिया, अनुमोचित, इंसॉल्वेंट जो हैं वहां पर वो हो, तो अनुमोचित जो है यहां पर अनुमोचित दिवालिया हो यहां पर तब हटाया जा सकता है।
या फिर यहाँ पर भारत के नागरिक न हो, भारत का नागरिक न हो, अगर वह सिटीजन ऑफ इंडिया नहीं है तो हटाया जा सकता है, या किसी दूसरे स्टेट की कंट्री की नागरिकता उसने धारण कर लिया हो, या फिर संसद द्वारा निर्धारित किसी आधार पर उसको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता हो। तो संसद अगर कानून बनाएगी तो उस कानून के तहत राज्यपाल ही उसको पद मुक्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर संसद जो है किन आधारों पर कर सकती है? तो संसद वाला जनप्रतिनिधित्व अधिनियम हमने देखा था कि दो से अधिक साल की अगर कारावास है तो उनका सदस्यता खत्म किया जा सकता है। अगर वह किसी चुनावी अपराध में संलिप्त पाए जाते हैं, इलेक्टोरल ऑफेंस में हैं, तो वहाँ पर उनका डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। अगर यहाँ पर किसी भी पब्लिक इंटरप्राइजेस में 20 परसेंट या उससे ज्यादा का स्टेक उसका शेयर होल्डर उनका है तो उनको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। तो ऐसे तमाम ग्राउंड हैं और इन ग्राउंड पर हटाने का, डिस्क्वालीफाई करने का जो पावर है, जो अथॉरिटी है, वह गवर्नर के पास है। लेकिन गवर्नर इसके लिए स्टेट गवर्नर इसके लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से कंसल्ट करता है और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का जो भी एडवाइस होता है वो गवर्नर के लिए बाइंडिंग होता है। दूसरा तरीका यहाँ पर उनको यहाँ पर हटाने का क्या होता है कि अगर वो डबल मेंबरशिप कर लेते हैं तो दोहरी सदस्यता के आधार पर भी उनको क्या किया जा सकता है, वह डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। मतलब आप असेंबली और काउंसिल दोनों के मेंबर हो जाते हैं और अगर विद इन टाइम पीरियड अगर आप मेंबरशिप नहीं छोड़ते हैं तो एक हाउस का मेंबरशिप आपका क्या है, खत्म हो जाता है। तीसरा, अगर आप लगातार 60 डेज तक वह हाउस में नहीं आते हैं तो ऐसी स्थिति में आपको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। चौथा यहाँ पर बोला गया है कि अगर स्पीकर चाहे तो एंटी डिफेक्शन लॉ पे, यानी स्पीकर या सभापति जो हैं, जो स्पीकर हैं या सभापति द्वारा, काउंसिल के जो चेयरमैन होंगे उनके द्वारा दल बदल विरोधी कानून के तहत एंटी डिफेक्शन लॉ, इस पर हम लोग पहले ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। दल विरोधी कानून के तहत वहाँ पर क्या किया जा सकता है, रिमूव किया जा सकता है। तो एक तो गवर्नर इनको हटा सकते हैं, दूसरा स्पीकर या जो चेयरमैन है काउंसिल के, वो यहाँ पर एंटी डिफेक्शन लॉ के ग्राउंड पर इनको डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं, डबल मेंबरशिप के ग्राउंड पर डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है, एब्सेंट होने पर इनको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। तो ये सारी चीजें इनके डिस्क्वालिफिकेशन के ग्राउंड्स बन सकते हैं। क्लियर है यहाँ तक? तो अब यहाँ से हमारे लिए एक चीज तो हमें देखना था कि विधानसभा और विधान परिषद के बारे में बेसिक चीजें। अब हमें समझना है कि इनके यहाँ पर लेजिस्लेटिव प्रोसेस क्या है। बाकी सारी चीजें पार्लियामेंट की कॉमन है। यहाँ पर, यहाँ पर सेशन के बारे में वही प्रावधान है, यहाँ पर question hour, zero hour, motion, ये सारी चीजें एज इट इज हैं जो पार्लियामेंट में आपने पढ़ा था, वही चीजें स्टेट असेंबली, स्टेट काउंसिल में भी देखने को मिलती है, क्योंकि पार्लियामेंट्री सिस्टम के ये फीचर जो पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स हैं वो एक जैसी सिमिलर होती हैं, जो यूनियन गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों लेवल पर एक जैसी दिखाई देती हैं।
लेकिन लेजिस्लेटिव जो प्रोसेस है थोड़ा उनमें एक अंतर दिखाई देता है जो हमारे लिए जानना जरूरी है। स्टेट में अगर हम लेजिस्लेटिव प्रोसीजर की बात करें, यानी कानून कैसे बनते हैं, और अगर यहां पर केवल एक सिंगल हाउस हो, हमने बताया ही था कि मैक्सिमम स्टेट में आज जो है वह केवल लेजिस्लेटिव असेंबली है, काउंसिल नहीं है। तो जिन स्टेट में काउंसिल नहीं है वहां तो सिंपल सा प्रोसेस है कानून बनाने का, लेजिस्लेटिव असेंबली में बिल लाया गया, बिल को पास किया गया, first reading, second reading, third reading हुई, बिल पास हुआ और सीधे गवर्नर के पास पहुंचा, गवर्नर ने असेंट दिया और वो बिल एक्ट बन गया। तो यहां सिंपल प्रोसेस है। लेकिन वहां पर प्रॉब्लम होती है जहां पर दो दो हाउसेस हो, यानी स्टेट लेजिस्लेटिव अगर काउंसिल भी है तो अगर असेंबली और काउंसिल दोनों हैं तो ऐसी स्थिति में इन दोनों के पावर क्या है। लोकसभा और राज्यसभा के लेवल पर हम लोगों ने इस चीज को देखा था कि अगर कई बार जैसे मनी बिल था तो हमने देखा कि लोकसभा पास करती थी तो राज्यसभा के पास ये पावर नहीं था कि वह उसमें अमेंडमेंट कर सके या उसको रिजेक्ट कर सके। तो क्या यहां पर स्टेट का जो लेजिस्लेटिव प्रोसीजर है वहां पर इस तरीके की बातें क्या हैं? तो आइए एक बार इसको हम लोग देखते हैं, स्टेट में जो लेजिस्लेटिव प्रोसीजर है वो कैसे यहां पर जो है होती हैं। तो स्टेट में लेजिस्लेटिव प्रोसीजर जो हैं इनके बारे में पहले हम समझें कि यहां पर दो तरीके के बिल होते हैं। एक ऑर्डिनरी बिल होता है, साधारण विधेयक होता है, और एक यहां पर जो मनी बिल होता है, धन विधेयक होता है। दो ही टाइप के यहां पर बिल होते हैं, तीसरे टाइप का बिल नहीं होता है। जैसे हमने वहां पे पढ़ा हुआ था यूनियन में पार्लियामेंट के लेवल पर, तो हमने पढ़ा कि पार्लियामेंट जो है ऑर्डिनरी बिल आता है, मनी बिल वहां आता है, फाइनेंशियल बिल आता है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल आता है। तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल तो स्टेट के पास कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करने का कोई पावर नहीं है, राज्यों के पास संविधान संशोधन करने की शक्ति नहीं है, संविधान में संशोधन की शक्ति संसद के पास है। लेकिन यहां पर जो है साधारण विधेयक और धन विधेयक लाए जाते हैं। वित्त विधेयक जो होते हैं, जब धन विधेयक होते हैं तो वित्त विधेयक के रूप में देखे जाते हैं। तो यहां पर यह दो ही बिल यहां पर होते हैं, इसलिए हमें इन्हीं पे फोकस करना है और यहीं से क्वेश्चन आएगा। अगर हम ऑर्डिनरी बिल की बात करें, साधारण विधेयक की बात करें, तो जब हम ऑर्डिनरी बिल की बात करते हैं तो साधारण विधेयक कहां पर इंट्रोड्यूस कराए जा सकते हैं? तो पहली चीज है कि किसी भी सदन में इनको इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। इनका जो इंट्रोडक्शन है किसी भी सदन में इनको इंट्रोड्यूस किया जा सकता है, लेकिन इसमें दो कंडीशन बनते हैं। कंडीशन वन क्या है यहां पर पहले वो समझते हैं। अगर कंडीशन वन बनता है कि विधानसभा जब कोई विधेयक विधान परिषद के पास भेजाता है, यानी यहां पर विधानसभा द्वारा अगर कोई विधेयक विधानसभा में अगर इंट्रोड्यूस किया गया और विधानसभा द्वारा पारित किया गया, तो यहाँ पर लेजिस्लेटिव असेंबली में मान लीजिए पहले इंट्रोड्यूस किया गया और लेजिस्लेटिव असेंबली द्वारा इसको क्या कर दिया गया, पास कर दिया गया। तो इसके बाद ये कहाँ पर जाएगा? तो विधान परिषद के पास जाएगा। विधान परिषद यानी लेजिस्लेटिव काउंसिल के पास अब ये जाएगा, पहला प्रोसेस। विधान परिषद के पास विकल्प क्या होंगे? ऑर्डिनरी बिल पर उसके पास विकल्प क्या होंगे? या तो वह स्वीकार कर सकता है, उसको वहाँ पर पास कर दे, पारित कर दे। एक तो ये होता है कि पारित कर दे, गवर्नर के पास चला जाएगा। दूसरा, रिजेक्ट कर दे, पारित न करे, अस्वीकार कर दे। या फिर उसमें वह कोई यहाँ पर जो है अमेंडमेंट कर दे, संशोधन कर दे और असेंबली के पास फिर से भेज दे। और चौथा ऑप्शन इसके पास होता है थ्री मंथ तक, तीन माह तक कोई कार्रवाई न करे, कोई कार्रवाई न करे। तो ये तीन चार ऑप्शन इसके पास होते हैं। स्वीकार कर लेता है यानी एक्सेप्ट, इसको पास कर देता है, तब तो हमने कहा कि ठीक है, लेजिस्लेटिव असेंबली और काउंसिल दोनों से पास हो गया, गवर्नर के पास चला गया। लेकिन अगर वह रिजेक्ट कर देता है, अमेंडमेंट कर देता है या तीन मंथ तक कोई एक्शन नहीं लेता है, तो यहाँ पर कोई ऐसा नहीं है कि डेडलॉक जैसा सिचुएशन होता है। यहाँ पर ऐसा नहीं होता है कि इसको ज्वाइंट सिटिंग के रूप में देखा जाएगा। अगर ऐसी कंडीशन है तो ऐसी स्थिति में ये फिर से पुनः जो है किसके पास पहुंचेगा, विधानसभा के पास पहुंचेगा। और लेजिस्लेटिव असेंबली फिर से अगर यह पारित कर दे, पुनः यह पारित करके यह भेजता है, पुनः पारित करके अब विधान परिषद के पास पुनः भेज देता है, तो ऐसी स्थिति में केवल एक मंथ तक, एक माह तक जो है वह इनके पास रहेगा। और अगर एक माह में विधान परिषद इसको पारित नहीं करती है तो यह, यह जो है विधेयक स्वयं में पारित माना जाएगा। तो विधेयक जो है वह उसी विधेयक जो है उसी रूप में पारित माना जाएगा जिस रूप में विधानसभा ने पारित किया था, यानी विधेयक पारित माना जाएगा अगर जो है यहाँ पर वह डिले करते हैं। मतलब कहने का क्या है, अब इसको समझिएगा कि मैक्सिमम क्या अधिक से अधिक यहाँ पर जो है वह काउंसिल का पावर है। काउंसिल अगर रिजेक्ट या अमेंडमेंट करता है तो कोई फर्क बिल पर नहीं पड़ता है। काउंसिल अधिक से अधिक तीन मंथ तक डिले कर सकता है और अगर फिर विधानसभा ने फिर से उस बिल को पास करके लेजिस्लेटिव काउंसिल के पास भेजा तो काउंसिल फिर से केवल एक काम कर सकता है, वन मंथ तक डिले कर सकता है। यानी कुल मिलाकर विधान परिषद के पास bill max to max three plus one, चार महीने वो डिले कर सकता है, लेकिन वह जो है यहाँ पर विधेयक को रिजेक्ट या विधेयक को जो है यहाँ पर पारित होने से नहीं रोक सकता है। यानी अगर वह चार महीने तक लेजिस्लेटिव काउंसिल बिल पर कुछ नहीं करता है तो बिल उसी रूप में पास माना जाएगा जिस रूप में लेजिस्लेटिव असेंबली ने पारित किया था। अगर यहाँ पर काउंसिल रिजेक्ट करता है, अमेंडमेंट करता है, तो इससे कोई डेडलॉक जैसा सिचुएशन नहीं यहाँ पर क्रिएट होता है, यानी कोई संयुक्त बैठक का प्रावधान नहीं है। यहाँ कोई डेडलॉक सिचुएशन नहीं, यहाँ कोई ज्वाइंट सिटिंग नहीं होता है और केवल अधिक से अधिक चार माह तक जो है वह डिले हो सकता है। अधिक से अधिक चार माह तक विलंब यहाँ पर हो सकता। तो एक तो यहाँ पर कंडीशन तब बनता है जब लेजिस्लेटिव असेंबली पास करे। दूसरी कंडीशन बनती है अगर विधान परिषद कोई विधेयक पारित करे, लेजिस्लेटिव काउंसिल में कोई बिल इंट्रोड्यूस हो, यहाँ पर बिल और लेजिस्लेटिव काउंसिल द्वारा उसको पारित किया जाए, विधानसभा विधान परिषद द्वारा पारित किया जाए, और फिर ये बिल जो है ये पहुँचे लेजिस्लेटिव असेंबली के पास, विधानसभा के पास पहुँचे, तो विधानसभा जो है, लेजिस्लेटिव असेंबली जो है, वह इसे एक्सेप्ट भी कर सकती है, यानी पारित भी कर सकती है और इसे अस्वीकार भी, रिजेक्ट कर सकती है। और अस्वीकार करती है तो विधेयक जो है वह लैप्स कर जाएगा, तो विधेयक समाप्त माना जाएगा। यानी यहाँ पर सबसे अधिक पावर किसको दिया गया है? लेजिस्लेटिव असेंबली को। लेजिस्लेटिव असेंबली चाहे तो लेजिस्लेटिव काउंसिल के बिल को रिजेक्ट कर सकती है और बिल वहीं पे खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर लेजिस्लेटिव असेंबली के द्वारा पास किया हुआ बिल है तो लेजिस्लेटिव काउंसिल ऐसा नहीं कर सकता है। लेजिस्लेटिव काउंसिल अधिक से अधिक चार मंथ तक डिले कर सकता है। तो इसलिए स्टेट लेजिस्लेचर में डेडलॉक सिचुएशन ऑर्डिनरी बिल पर नहीं आते हैं, ज्वाइंट सिटिंग का कोई प्रोविजन यहाँ पर नहीं होता है। अब दूसरा यहाँ पर ऑर्डिनरी बिल के साथ साथ मनी बिल के बारे में भी प्रोविजन देखना जरूरी है। मनी बिल के बारे में अगर देखते हैं तो मनी बिल का डिफिनीशन आर्टिकल 199 में जो है वह मनी बिल को परिभाषित किया गया है। राज्य के संदर्भ में धन विधेयक की परिभाषा यहाँ पर आर्टिकल 199 में दी गई, धन विधेयक की परिभाषा यहाँ पर दी गई है। यह परिभाषा वैसी ही परिभाषा है जैसा आप लोगों ने पढ़ा हुआ था पार्लियामेंट के संदर्भ में आर्टिकल 110 में, वही सेम डिफिनीशन है। एक बार इसको फिर से देख लेते हैं। यहाँ पर अंतर केवल यह है कि वहाँ कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया था और यहाँ कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट होगा। तो यहाँ पर देखिए पहला क्या है कि the imposition, abolition, remission, alteration और रेगुलेशन ऑफ एनी टैक्स, वहाँ भी आपने पढ़ा था किसी भी कर को आरोपित करना, समाप्त करना, उसमें कमी करना, उसमें परिवर्तन करना या उसका विनियमन करने वाला बिल मनी बिल कहलाता है। The regulation of the borrowing of money or the giving of any guarantee by the state, not by India, Indian government, or the amendment of the law with respect to any financial obligation undertaken or to be undertaken by the state. अगर राज्य के द्वारा कोई भी वित्तीय जो ऑब्लिगेशंस हैं, दायित्व हैं, अगर वो हैं तो वो सब मनी बिल के रूप में होंगे। The custody of consolidated fund और the contingency fund of the state, जो स्टेट का कंटिजेंसी फंड और यहाँ पर जो है वह यहाँ पर है। The payment of monies, यहाँ से जो पेमेंट हो रहा है, भुगतान हो रहा है, और जो विड्रॉल हो रहा है यानी निकासी हो रहा है, तो यहाँ पर पेमेंट और विड्रॉल की बात की गई है, एक्सपेंडिचर की बात नहीं की गई है। फिर क्या है, appropriation of consolidated fund of India, fund of state, यानी कि जो विनियोग होता है, विनियोजन, धन का विनियोजन संचित निधि से, वह भी मनी बिल के रूप में होता है। या किसी एक्सपेंडिचर को अगर चार्ज्ड एक्सपेंडिचर हम करते हैं कि स्टेट के कंसोलिडेटेड फंड पर चार्ज्ड है तो, और वहां पर जो है are the increasing of the amount of any such expenditure, तो ये सब क्या है यहाँ पर जो है वह मनी बिल की डेफिनेशन में आएंगे। इसके साथ साथ the receipt of money on account of the consolidated fund, जो रिसीट है वहां पर, और पब्लिक अकाउंट के भी जो रिसीट हैं उनकी भी जो कस्टडी है, वो सब जो हैं यहां पर मनी बिल के डेफिनेशन में आएंगे। तो ये चीजें ऑलरेडी आप एक बार पार्लियामेंट में देख चुके हैं, एक बार रिवीजन के लिए फिर से यहां पर रिकॉल करने के लिए जरूरी था। अब यहां पर जो है मनी बिल के बारे में बेसिक चीजें क्या हैं, हमने कहा अगर सिंगल हाउस होता तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, स्टेट असेंबली केवल रहती, पास करती और गवर्नर के पास चली जाती। लेकिन अगर हाउस स्टेट असेंबली भी है और काउंसिल भी है तब क्या होगा? तो पहली चीज ये है कि स्पीकर द्वारा इसको सर्टिफाइड किया जाता है। जो लोग, जो विधानसभा का स्पीकर होगा वह यह सर्टिफाइड करेगा कि यह बिल मनी बिल है या नहीं है। जो गवर्नर होंगे वहां पर गवर्नर का प्री कंसेंट होगा, यानी राज्यपाल की पूर्व अनुमति से यह लाया जाएगा। और गवर्नर के प्री कंसेंट से कहां लाएगा, लाया जाएगा? विधानसभा, लेजिस्लेटिव असेंबली में इसको इंट्रोड्यूस किया जाएगा, विधानसभा में प्रस्तुत किया जाएगा। विधानसभा में प्रस्तुत करके विधानसभा द्वारा पारित किया जाएगा, असेंबली इसे पारित करेगी। असेंबली में जब यह पारित हो जाएगा, पास हो जाएगा, तो यह काउंसिल के पास जाएगा और काउंसिल के पास यहां पर राइट क्या होगा? तो विधान परिषद जो है वह इसे अस्वीकार नहीं कर सकती है, यह रिजेक्ट नहीं कर सकती है, यहां पर यह संशोधन अमेंडमेंट भी नहीं कर सकती है, यहां अमेंडमेंट भी नहीं कर सकती है। क्या कर सकती है? विद इन 14 डेज, 14 दिनों के भीतर सिफारिश यहां पर देनी होगी। विधान परिषद अधिक से अधिक सिफारिश देगा, या तो वह एक्सेप्ट कर ले और या फिर उसमें 14 दिनों के भीतर सिफारिश करे।
जो इसकी सिफारिशें हैं वह विधानसभा के लिए मानना जरूरी नहीं है। अगर 14 दिनों के अंदर वह कोई सिफारिश नहीं करता है तो बिल उसी रूप में वह पास माना जाएगा जैसा लेजिस्लेटिव असेंबली ने पास किया था। तो यहाँ पर भी मनी बिल में भी किसके पास पावर है, तो यहाँ पर मनी बिल में भी वह, अ, जो यहाँ पर, अ, लेजिस्लेटिव असेंबली है उसके पास ज्यादा पावर यहाँ पर है। जब ऑर्डिनरी बिल और मनी बिल पास हो जाते हैं तो वो जाते हैं गवर्नर के असेंट के लिए, राज्यपाल की अनुमति के लिए यहाँ पर भेजा जाता है। तो गवर्नर का जो असेंट होता है, राज्यपाल की जो अनुमति होती है वो बहुत महत्वपूर्ण होती है। इसके बारे में आर्टिकल 200 में यहाँ पर प्रोविजन किया गया है। आर्टिकल 200 में क्या बोला गया है, तो यहाँ पर बोला गया है कि when a bill has been passed by the legislative assembly of state or in the case of state having a legislative council, अगर यहाँ पर है तो ये जो बिल होगा, चाहे वो ऑर्डिनरी बिल हो या मनी बिल हो, अगर दोनों सदनों से पारित हो गया तो ऐसी स्थिति में गवर्नर के पास जाएगा। गवर्नर क्या-क्या कर सकते हैं, either that he assent to the bill, या तो वह बिल को अनुमति दे देंगे, या वह विथहोल्ड करेंगे, वहाँ पर रोकेंगे, या फिर वो रिजर्व करेंगे बिल को। और अगर ऑर्डिनरी बिल है तो रिकंसिडरेशन के लिए वापस लौटा सकते हैं। मनी बिल को रिकंसिडर करने के लिए रिटर्न नहीं कर सकते हैं, लेकिन ऑर्डिनरी बिल पे कर सकते हैं। तो यहाँ पर आर्टिकल 200 यह कहता है कि गवर्नर के पास क्या-क्या चीजें हैं। पहला है विधेयक पर अनुमति दे सकता है, दूसरा है कि अनुमति रोक सकता है, वह, आ, जो है विदहोल्ड कर सकता है। तीसरा वहाँ पर क्या कर सकते हैं, तो, अ, साधारण विधेयक जो होते हैं ऑर्डिनरी बिल, साधारण विधेयक को पुनर्विचार के लिए वह वापस कर सकते हैं, रिकंसिडरेशन के लिए रिटर्न कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है वह राष्ट्रपति के लिए बिल को वह रिजर्व कर सकते हैं, चाहे वो मनी बिल हो ऑर्डिनरी बिल हो, कोई भी बिल हो प्रेसिडेंट के लिए रिजर्व किया जा सकता है। यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, कई लोगों को लगेगा कि ऑर्डिनरी बिल ही केवल प्रेसिडेंट के लिए रिजर्व होंगे, ऐसा नहीं है। ऑर्डिनरी बिल भी रिजर्व हो सकता है और मनी बिल भी रिजर्व हो सकता है, तो राष्ट्रपति के लिए आरक्षित कर सकते हैं। अब सवाल यह है कि बाकी तो ठीक है, ये तीनों तो समझ में आ रहा है, अगर प्रेसिडेंट के लिए उन्होंने रिजर्व कर दिया तो बिल का फ्यूचर क्या होने वाला है। तो आर्टिकल 201 में यह बताया गया है कि अगर जो है राष्ट्रपति के लिए जो आरक्षित विधेयक हैं तो राष्ट्रपति उस पर क्या करेंगे। जो रिजर्व बिल फॉर प्रेसिडेंट हैं, राष्ट्रपति के लिए आरक्षित विधेयक हैं, तो उन विधेयक के संबंध में प्रेसिडेंट का पावर क्या है, उस बिल का फ्यूचर क्या होगा। तो आर्टिकल 201 अगर आप देखें तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा गया है।
When a bill is reserved by a governor for the consideration of the president, the president shall declare either that he assent to the bill or that he withhold assent therefrom. तो यहाँ पर कोई भी विधेयक ऑर्डिनरी या मनी बिल अगर प्रेसिडेंट के लिए रिजर्व होता है तो प्रेसिडेंट उसे या तो असेंट दे सकते हैं या विथहोल्ड कर सकते हैं। मनी बिल पर भी ये ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर वह अनुमति दे सकते हैं और अनुमति रोक सकते हैं, दोनों चीजें कर सकते हैं। अनुमति दे सकते हैं, विथहोल्ड भी कर सकते हैं और असेंट दे भी सकते हैं। तो दोनों चीजें यहाँ पर जो है वह कर सकते हैं। ये गवर्नर राष्ट्रपति के पास यहाँ पर है। और तीसरा, अगर वह धन विधेयक के अलावा कोई साधारण विधेयक है तो गैर धन विधेयक जिसको कहते हैं नॉन मनी बिल, गैर जो धन विधेयक होते हैं उनको रिकंसिडरेशन के लिए, पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकते हैं। पुनर्विचार के लिए वापस यहाँ पर उनको भेजा जा सकता है। अब एक चीज और यहीं पर समझते हैं, पुनर्विचार के लिए प्रेसिडेंट बिल को किसके पास भेजेंगे आप? गवर्नर, जो लेजिस्लेटिव असेंबली और हाउस लेजिस्लेटिव काउंसिल है, उन्होंने पास किया बिल, गवर्नर के पास गया, गवर्नर ने प्रेसिडेंट के लिए रिजर्व किया, प्रेसिडेंट ने देखा, प्रेसिडेंट फिर रिकंसिडरेशन के लिए वापस भेजने, किसको भेजेंगे? गवर्नर के पास नहीं भेजेंगे। यही सब क्वेश्चन वहाँ पे गलत होते हैं। ये सीधे स्टेट लेजिस्लेचर के पास भेजेंगे, स्टेट लेजिस्लेचर राज्य विधान मंडल के पास यहाँ पर बिल को भेजा जाता है। स्टेट लेजिस्लेचर। अब एक और यहीं पर जरूरी चीज जो समझना है, और वो क्या है, ऑर्डिनरी बिल जो गवर्नर के पास आता है, अगर वो जो है वो हाउस के पास, यानी साधारण विधेयक को, या इसको आप लिखिए इस तरीके से गैर धन विधेयक को, वो एक ही मतलब है। तो नॉन जो मनी बिल हैं वह उनको रिकंसिडरेशन के लिए एक बार भेज सकते हैं। किसके पास? वह यहाँ पर हाउस, सदन के पास। और सदन अगर वहाँ पर फिर से पारित कर दे, फिर से अगर वह पास कर देता है, तो गवर्नर के लिए मजबूरी हो जाता है कि वह उसको अनुमति दे दे। तो राज्यपाल के लिए अनुमति देना क्या होता है? बाइंडिंग होता है, देना ही देना पड़ेगा अगर फिर से रिकंसिडरेशन के पास के बाद उनके पास आता है। लेकिन यहाँ पर प्रेसिडेंट के पास क्या है? उन्होंने पुनर्विचार के लिए वापस राज्य विधानमंडल के पास भेजा, और लेकिन यहाँ रिकंसिडरेशन के बाद भी, पुनर्विचार के बाद भी ये जो है स्टेट लेजिस्लेचर अगर रिकंसिडर करके फिर वही जो बिल था वो प्रेसिडेंट के पास भेजा, भेजता है, तो पुनर्विचार के बाद भी यह बाध्यकारी, यानी पुनर्विचार जो है, लेकिन पुनर्विचार राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी नहीं है।
यानी फिर से वो रिजेक्ट कर सकते हैं। राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी नहीं है, यानी राष्ट्रपति फिर से वह रिजेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर यह चीज समझना है। तो ये यहाँ पर ओवरऑल राष्ट्रपति के पास यहाँ पर क्या शक्तियाँ हैं, किस तरीके की शक्तियाँ हैं, ये हम लोग देख रहे थे। ये था स्टेट के बारे में कुछ बेसिक बेसिक चीजें जो हम लोगों को मालूम होनी चाहिए प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, जहाँ से क्वेश्चन आते हैं। अब इसी से रिलेटेड दो तीन मेंस के क्वेश्चन बनते हैं, उनको एक एक करके हम लोग देखते हैं कि क्या-क्या क्वेश्चन यहाँ पर बन सकते हैं। पहला जो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्वेश्चन बनता है वह ऑफिस ऑफ गवर्नर है। यहाँ पर मुख्य परीक्षा से संबंधित जो मुद्दे हैं अब उनको हम लोग देखते हैं। मुख्य परीक्षा से संबंधित जो मुद्दे हैं, issues related to mains examination. तो यहाँ पर पहला जो क्वेश्चन हमारे लिए बनता है वह ऑफिस ऑफ गवर्नर, राज्यपाल का जो पद है। राज्यपाल का पद से क्वेश्चन दो ही बनते हैं, उनका रोल क्या है और उससे रिलेटेड डिस्प्यूट क्या है, भूमिका और विवाद। तो ये दो ही क्वेश्चन यहाँ पर बनते हैं, कहीं से भी गवर्नर से आएगा तो ऐसा ही क्वेश्चन आएगा। तो इसमें कुछ कीवर्ड्स हैं जिनको पहले आपको देखना है। पहली चीज हमने पहले ही कहा था कि गवर्नर जो है वो क्या होते हैं, तो हमने कहा था कि गवर्नर जो हैं वह कॉन्स्टिट्यूशनल हेड ऑफ स्टेट हैं। राज्यपाल की भूमिका को अगर हम देखें तो राज्य के संवैधानिक प्रमुख हैं, constitutional head of the state हैं, राज्य के संवैधानिक प्रमुख हैं। ये हम लोगों ने ऑलरेडी बात किया था। हमने कहा इस रूप में राज्य में संविधान सही से लागू हो सके, राज्य अच्छे से काम कर सके, ये किसकी जिम्मेदारी होनी चाहिए? जब आप कॉन्स्टिट्यूशनल हेड हो, आप ही हैं राज्य, तो आपकी जिम्मेदारी स्टेट को लेकर ज्यादा बनती है। और दूसरा, चूँकि आपको अपॉइंट कौन कर रहा है, वह सेंट्रल गवर्नमेंट कर रही है। रिमूव कौन कर सकता है, सेंट्रल गवर्नमेंट कर सकती है। तो एक तरीके से आप as a, as an agent of central government भी देखे जाते हैं स्टेट में। आप केंद्र के एजेंट भी होते हैं, लेकिन आपको समझना होगा कि केंद्र के एजेंट का मतलब केंद्र के सबऑर्डिनेट नहीं, बल्कि आप जो है एक ब्रिज का काम करते हैं स्टेट और यूनियन गवर्नमेंट में। तो सेंटर और स्टेट में केंद्र व राज्य के मध्य सेतु के रूप में आपका काम होता है। तो दोहरी भूमिका होती है कि मध्य सेतु के रूप में या कड़ी के रूप में ये जो है यहाँ पर काम करते हैं। तो ये एक चेन के रूप में यहाँ पर है। तो ये दोहरी, ये, ये डबल रोल यहाँ पर होता है। संवैधानिक रूप में हमने यहाँ देखा हुआ है कि गवर्नर के पास कई डिस्क्रिशनरी पावर वहाँ पर दिए गए हैं जो प्रेसिडेंट से बहुत ज्यादा है, और राज्यपाल को ये यहाँ पर महत्वपूर्ण बना देते हैं। तो चूँकि हमने कहा कि गवर्नर के पास विवेकाधीन शक्तियाँ हैं, तो चूँकि यहाँ पर राज्यपाल के पास विवेकाधीन शक्तियाँ हैं, डिस्क्रिशनरी पावर है, विवेकाधीन शक्तियां हैं, और इसी वजह से इनका जो यहां पर जो है शक्तियां हैं और इसलिए इनकी भूमिका केंद्रीय होती है। यह एक एक्टिव एजेंट होते हैं। अगर ये केवल जो है रबर स्टैंप नहीं है, तो ये रबर केवल रबर स्टैंप नहीं है कि जो सुन जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बोलेगा वही ये करेंगे। इनके पास अपनी विवेकाधीन डिस्क्रिशनरी पावर है, केवल रबर स्टैंप नहीं है, इनके पास यह डिस्क्रिशनरी पावर है। तो राज्य में यहां पर जो है इनकी भूमिका बहुत सेंट्रल होती है। अब लेकिन यहां पर जो है कई बार यह देखा जाता है कि चूंकि सेंट्रल गवर्नमेंट ने इनको अपॉइंट किया है, सेंट्रल गवर्नमेंट ही जो है इनको रिमूव कर सकता है, इस वजह से कई बार जो है यह सेंटर के एजेंट के रूप में अधिक दिखाई देते हैं। इनका रोल होना चाहिए कॉन्स्टिट्यूशनल हेड ऑफ स्टेट के रूप में, और ये एजेंट ऑफ, uh, सेंट्रल गवर्नमेंट के रूप में दिख-, ज्यादा दिखाई देते हैं। तो केंद्र की नीतियों को थोपने का काम जो है राज्यों में इनके द्वारा किया जाता है। अब सवाल यह है कि यहां दो चीजें हमने कहा कि केंद्र के एजेंट के रूप में इनकी आलोचना यहां पर की जाती है। तो एक तरफ यहां पर यह है, ये राज्य के जो है राज्य की नीति, राज्य के पॉलिसी फॉर्मुलेशन और एडमिनिस्ट्रेशन है, राज्य के पॉलिसी फॉर्मेशन और एडमिनिस्ट्रेशन में और प्रशासन में केंद्रीय भूमिका इनकी होती है, सेंट्रल रोल होता है किसका, गवर्नर का। किस चीज में, पॉलिसी फॉर्मुलेशन, फॉर्मुलेशन और किसमें, एडमिनिस्ट्रेशन में केंद्रीय भूमिका होती है। लेकिन, लेकिन इनकी आलोचना केंद्र के एजेंट के रूप में होती है। इनकी आलोचना वह सेंट्रल एजेंट, केंद्र के एजेंट के रूप में होती है। सवाल ऐसा है कि ऐसा क्यों है केंद्र के एजेंट के रूप में? क्योंकि गवर्नर इलेक्टेड नहीं, अपॉइंटेड है। हमारे यहां गवर्नर क्या है? क्योंकि राज्यपाल जो है वह निर्वाचित नहीं है, जनता के द्वारा नहीं चुने जाते हैं, बल्कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंटेड हैं, केंद्र द्वारा नियुक्त किए जाते हैं, राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। तो सवाल यह उठता है कि क्यों आखिर गवर्नर हमारे यहां इलेक्टेड नहीं किए गए, क्यों इनको अपॉइंटेड बनाया गया और वो भी प्रेसिडेंट के द्वारा वहां पर जो है किया गया। तो ऐसा क्यों किया गया यह जानना बहुत जरूरी था। इसके पीछे दो बड़े रीजन थे। पहला रीजन यहां पर बोला जाता है कि केंद्र द्वारा अपॉइंटमेंट क्यों किया गया, कि केंद्र ही जो है गवर्नर को अपॉइंट करेगा। एक इसके पीछे जो ग्राउंड दिया गया Unity and integrity of nation, यानी राष्ट्र की एकता व अखंडता को कंसीडर करते हुए वह यहाँ पर रखा गया। अब सवाल यह है कि ऐसा क्यों बोला जा रहा है कि गवर्नर को अगर सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करेगी तो देश की एकता अखंडता सुरक्षित रहेगी। असल में जब देश आजाद हुआ तो डिसइंटीग्रेशन करने वाली फोर्सेस हमारे यहाँ बहुत एक्टिव थी। पाकिस्तान तो एक एग्जाम्पल था कि पाकिस्तान भारत से अलग हुआ, ऐसा नहीं है कि इंडिया हमारे अंदर जो है और फोर्सेस नहीं थी। आपको मालूम होना चाहिए कि इस दौर में धीरे-धीरे पंजाब में भी इस तरीके के जो है सेंटिमेंट्स वहाँ पर इमर्ज कर रहे थे। South India versus North India language के आधार पर कंफ्लिक्ट बढ़ते जा रहे थे। नॉर्थ ईस्ट में सेपरेटिस्ट जो है टेंडेंसीज बढ़ती जा रही थी और 67 के बाद तो देखा गया कि नक्सलिज्म का भी प्रभाव भारत के अलग-अलग हिस्सों में देखा गया। तो ये ट्रेंड, ये चीजें कभी भी घटित हुई हो, ये टेंडेंसी जो है वह इंडिया में आजादी के बाद से ही थी, क्योंकि हमारे यहाँ डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा थी। डाइवर्सिटी के बावजूद यूनिटी थी, लेकिन आप एक जनरल सेंस में बोल सकते हैं कि हम यूनाइट हैं। आप हर एक इंसान को पकड़ के कहेंगे कि नहीं, बोलो कि तुम्हारे अंदर देशभक्ति है, तुम्हारे अंदर समाज के लिए जो है कुछ करने गुजरने की क्षमता है, ऐसा आप यूनिवर्सल लेवल पर एप्लीकेशन अप्लाई नहीं कर सकते हैं कि हर इंसान जो है इस तरीके का हो। तो सवाल यह था कि डर यह था कि जो स्टेट है, अब कॉन्स्टिट्यूशन ने हमारे यहाँ फेडरल सिस्टम बनाया कि कुछ पावर सेंट्रल गवर्नमेंट को और कुछ पावर स्टेट गवर्नमेंट को दिया, और स्टेट गवर्नमेंट को कई इंपॉर्टेंट पावर दी। उनमें से एक पावर था पुलिस का भी, लॉ एंड ऑर्डर का भी। सोचिए कि कल कोई स्टेट गवर्नमेंट ऐसी हो जिसके अंदर सेपरेटिस्ट टेंडेंसी हो कि हम अपने स्टेट को एक अलग कंट्री बनाना चाहते हैं, पुलिस उनके हाथ में है, पुलिस को वो आर्मी का रूप दे दे और वो ये घोषित कर दें कि अब हमारा राज्य नहीं है, ये हमारा देश है। ऐसा किया जा सकता था जिस तरीके की टेंडेंसी हमारे यहाँ चल रही थी। ऐसे में गवर्नर जो है वह सेंट्रल के द्वारा स्टेट को कंट्रोल करने का एक टूल माना जाता था। तो यहाँ पर जो है कि केंद्रीय सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है, केंद्रीय सरकार द्वारा वह राज्य सरकारों, राज्य सरकारों पर नियंत्रण और निगरानी, कंट्रोल और यहाँ पर जो है विजिलेंस रखने के लिए, वॉच करने के लिए गवर्नर को अपॉइंट किया जाता था। तो हमने ये प्रोविजन बनाया कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वह स्टेट गवर्नमेंट को कंट्रोल कर सके, यहाँ पर जो उसके यहाँ पे इस तरीके की टेंडेंसी न हो। और दूसरा कि जो यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट का आर्बिट्रेरीनेस है उसको कंट्रोल करना, राज्य सरकार की स्वेच्छाचारिता पर नियंत्रण के लिए स्टेट गवर्नमेंट का जो आर्बिट्रेरीनेस है, स्वेच्छाचारिता पर नियंत्रण के लिए हमने ये सोचा हुआ था।
तो एक तो यहाँ पर जो है यह देखा गया, लेकिन इसके बावजूद जो है सोचा तो हमने अच्छा था, लेकिन गवर्नर के ऑफिस का पॉलिटिसाइजेशन होता रहा समय के साथ साथ। राज्यपाल के पद का राजनीतिकरण बहुत ज्यादा हुआ है। राज्यपाल के पद का राजनीतिकरण यहाँ पर हुआ है। मतलब इनका जो रोल बिल्कुल न्यूट्रल होना चाहिए था, इनका जो रोल होना चाहिए था बहुत फेयर होना चाहिए था, ऐसा नहीं हुआ। जितनी भी स्टेट की गवर्नमेंट्स रही उनकी हमेशा यह शिकायत रही है कि गवर्नर के थ्रू सेंट्रल गवर्नमेंट उनकी सरकारों को अनस्टेबल करने की कोशिश करती है, पैरालाइज करने की कोशिश करती है, इनफेक्टिव बनाने की कोशिश करती है। तो यहाँ पर यह प्रॉब्लम आता गया और केंद्र के एजेंट के रूप में ही केवल इसे देखा गया। यानी इसके दो रोल थे, एक तो कॉन्स्टिट्यूशनल हेड ऑफ स्टेट, उस रूप में जो इसे रिस्पेक्ट मिलना चाहिए था वो कभी नहीं मिला। गवर्नर को तो सेंट्रल गवर्नमेंट के एजेंट के रूप में ही देखा गया, केंद्र के एजेंट के रूप में ही इसको देखा जाना शुरू कर दिया गया। अब इससे प्रॉब्लम क्या है? इससे जो है यह जो है इसके कारण यहाँ पर कई तरीके की समस्याएँ आई। इसके कारण जो है वह जो फेडरल स्ट्रक्चर हमारा था वह फेडरल स्ट्रक्चर कमजोर पड़ने लगा। केंद्र और राज्य के बीच विवाद का सबसे बड़ा मुद्दा कौन बन गया? गवर्नर। संघीय ढांचा कमजोर होने लगा और सेंटर स्टेट डिस्प्यूट्स बढ़ने लगे। केंद्र राज्य के मध्य विवाद का सबसे बड़ा सेंट्रल स्टेट डिस्प्यूट जो है उसकी सबसे बड़ी वजह कौन बन गया? यहाँ पर जो है वह गवर्नर का ऑफिस बनने लगा। शुरुआती दौर में यह प्रॉब्लम इतनी ज्यादा नहीं थी, क्योंकि 1952 में जब पहली बार इलेक्शन हुआ केंद्र और राज्य दोनों स्तरों पर, तो कांग्रेस को मेजॉरिटी केंद्र में भी थी और स्टेट में, दोनों जगह जब एक तरीके की गवर्नमेंट थी तो वहाँ पर कोऑर्डिनेशन बहुत अच्छा था, कांग्रेस पार्टी ही केंद्र और राज्य में थी। लेकिन 1967 के बाद, 1967 के बाद जब कांग्रेस सिस्टम का डिसइंटीग्रेशन होता है और कई स्टेट में नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट फॉर्म होती है, जैसे उत्तर प्रदेश में इसी समय चौधरी चरण सिंह की बीकेडी एक पॉलिटिकल पार्टी उन्होंने बनाया था, वो पार्टी सरकार बनाती है। पहली बार यूपी में नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट बनती है 67 में, और कुछ ही समय बाद प्रेसिडेंट के द्वारा गवर्नर के रिपोर्ट पर हटा भी दिया जाता है सरकार। तो जैसे ही कांग्रेस सेंटर में कांग्रेस और यहाँ पर स्टेट में नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट, तो दोनों अलग-अलग विरोधी सरकारें एक दूसरे को यहाँ पर कंफ्लिक्ट की तरीके से देखने लगी। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने गवर्नर के थ्रू वहाँ पर वह स्टेट की अपोजिशन गवर्नमेंट जो थी उनको वहाँ पर परेशान करना शुरू कर दिया और इसका मिसयूज बड़े स्तर पर देखा गया।
तो यहाँ पर राज्यपाल की जो है वह भूमिका दलगत राजनीति से यहाँ पर होने लगी। तो यहाँ पर इससे राज्यपाल पद का दुरुपयोग बढ़ने लगा। जो ऑफिस ऑफ गवर्नर है, राज्यपाल के पद का मिसयूज जो है वह कई स्तरों पर बढ़ा। कैसे कैसे इन्होंने किया था, और ये हर एक गवर्नमेंट, पहले शुरुआत में कांग्रेस सेंटर में थी और नॉन कांग्रेस जो है स्टेट में थी। जब यही स्थिति यहाँ पर हुई उल्टा, जैसे यह देखा गया कि इंदिरा जी ने वह बहुत से नॉन कांग्रेस इलेक्टेड गवर्नमेंट को वह आर्टिकल 356 के नाम पर उन्होंने रिमूव कर दिया, हटा दिया, बर्खास्त कर दिया, जबकि कोई ऐसा वहाँ पर ग्राउंड, साउंड ग्राउंड नहीं था, लेकिन बस गवर्नर का रिपोर्ट है तो वहाँ पे हटा दिया जाएगा। कई जगहों पर कोई ऐसा साउंड रिपोर्ट नहीं था, सही तरीके का नहीं था। आगे चलकर जब जनता पार्टी गवर्नमेंट आई तो उसने तो एक अलग ही ट्रेडिशन स्टार्ट कर दिया। जनता पार्टी गवर्नमेंट ने कहा कि अगर सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंटर में हमारी सरकार बन गई है तो स्टेट में कांग्रेस की कैसे सरकार हो सकती है। 1977 में सेंटर में कांग्रेस चुनाव हार गई, लेकिन कुछ स्टेट में कांग्रेस अभी भी थी, सरकार वहाँ पर उनकी बनी। जनता पार्टी ने कहा यह कैसे हो सकता है। जनता पार्टी ने कहा जिनकी सेंटर में सरकार होगी उनकी स्टेट में सरकार। नौ स्टेट में जो इलेक्टेड गवर्नमेंट कांग्रेस की थी उसको उन्होंने डिसमिस कर दिया, अनुच्छेद 356 का इस्तेमाल करके बर्खास्त कर दिया वहाँ की सरकारों को। तो ठीक है, जनता पार्टी ने किया है तो कांग्रेस भी आएगी। 1980 में जब इंदिरा जी फिर सत्ता में आई तो उन्होंने सेम वही चीज किया कि जिन जिन स्टेट में नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट थी उसको डिसमिस कर दिया। तो राज्यपाल के पद के दुरुपयोग की अगर हम बात करें तो कहां कहां दिखाई देता है। जैसे पहला यहाँ पर दिखाई देता है कि वह अनुच्छेद 356, आर्टिकल 356, तो यहाँ पर यह देखा गया कि वह पार्टी बायसनेस के आधार पर प्रेसिडेंट रूल का रिकमेंडेशन देना, पार्टी बायसनेस के आधार पर, दलगत पूर्वाग्रह के आधार पर प्रेसिडेंट रूल के लिए, राष्ट्रपति शासन के लिए अनुशंसा जो है वह करती थी। कौन? राज्यपाल। ये रिकमेंडेशन देते थे, रिपोर्ट्स प्रिपेयर करते थे। ये चीज तो यहाँ पर बिल्कुल गलत थी। ये पार्टी बायसनेस यहाँ पर बहुत ज्यादा हुआ करता था। इसी तरीके से वह प्रेसिडेंट के लिए बिल्स को जो है रिजर्व कर लेते थे, राष्ट्रपति के लिए विधेयकों को आरक्षित करना, आर्टिकल 200, जानबूझकर जो अब जैसे मान लीजिए पश्चिम बंगाल है, ममता जी की सरकार है, अगर ममता जी की सरकार को परेशान वहाँ के राज्यपाल द्वारा किया जाना है तो वो क्या करेंगे? ममता जी ने कोई स्टेट असेंबली में बिल पास किया, गवर्नर के पास पहुँचा, गवर्नर ने उठा के प्रेसिडेंट के पास भेज दिया। प्रेसिडेंट कितने समय पर उस पर एक्शन लेंगे, कुछ नहीं लिखा है संविधान में, कोई टाइम लिमिट वहाँ पर नहीं दिया गया है।
कई ऐसे बिल रहे हैं जो दो दो साल तक प्रेसिडेंट के पास रहे, कुछ भी नहीं किया है। तो यहाँ राष्ट्रपति के लिए विधेयकों को आरक्षित करना, तो अब जब कानून ही न बना पाए अगर स्टेट गवर्नमेंट, तो सोचिए कि कैसे वो काम कर पाएगी। तो स्टेट गवर्नमेंट के बिल्स को आरक्षित करना यहाँ पर वह भी इनके पास होता है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण जो है यहाँ पर होता है। फिर क्या है कि अगर किसी को भी मेजॉरिटी नहीं है तो मुख्यमंत्रियों के चयन में वह विधानसभा में, लेजिस्लेटिव असेंबली में किसी पार्टी को मेजॉरिटी न होने की स्थिति में विधानसभा में किसी दल को बहुमत न होने पर, बहुमत न होने पर क्या किया जाता है? ये आर्बिट्रेरी तरीके से चीफ मिनिस्टर की अपॉइंटमेंट करते हैं, मनमाने रूप में मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है। एक बार ऐसे हुआ था कि जगदम्बिका पाल साहब जो हैं, उस वक्त उनके पास कोई मतलब कि एमएलए वगैरह का बहुत ज्यादा सपोर्ट नहीं था, लेकिन चूँकि सेंटर में जो गवर्नमेंट थी तो वहाँ पर जो है उस वक्त कल्याण सिंह के पास मेजॉरिटी थी, लेकिन जो है जगदम्बिका पाल साहब को गवर्नर ने इनवाइट किया कि हम आपको चीफ मिनिस्टर के रूप में ओथ दिलाते हैं। ऐसा क्यों किया गया होगा सोचिए कि हमें मालूम है कि ये शख्स जो है असेंबली में बहुमत साबित नहीं कर पाएगा, फिर भी हम क्यों बुला रहे हैं। इसकी एक बड़ी वजह होती है, जिसको फर्स्ट चांस मिलता है गवर्नमेंट फॉर्म करने का, उसके पास एक अपर हैंड होता है एमएलएस को खरीदने का, एमएलएस को मैनेज करने का, एमएलएस की सेटिंग करने का। तो वहाँ पर कई बार ये बड़ा अलग तरीके का ट्रेंड देखा जाता रहा है लंबे समय तक। आपने देखा होगा महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में अचानक आपने देखा कि देवेंद्र फडणवीस साहब ने शपथ लिया और जो है वहाँ पर अजीत पवार के साथ, अजीत पवार की पार्टी तो एनसीपी नहीं थी, राज्यपाल को तो इतना मालूम ही था कि पार्टी पॉलिटिक्स क्या है, वो शरद पवार से भी पूछ सकते थे कि भाई अजीत पवार आपसे हट गए हैं, ये पार्टी टूट गई है, क्या है कैसे है। लेकिन वहाँ पर जो है गवर्नर के पास ये अधिकार आ जाता है। और भी कई कई मुद्दे यहाँ पर हैं, जैसे एक एग्जाम्पल आपको बताएँ, गोवा में यह देखा गया कि वहाँ पर वह कांग्रेस सबसे बड़ा लार्जेस्ट पार्टी था, सबसे बड़ा दल कांग्रेस था, लेकिन गोवा में कांग्रेस को सरकार बनाने के लिए इनवाइट नहीं किया गया, बीजेपी को इनवाइट किया गया। बीजेपी ने इलेक्शन के बाद वहाँ की एक रीजनल पार्टी के साथ अलायंस किया था, पोस्ट अलायंस। तो गवर्नर ने बीजेपी के कैंडिडेट को वहाँ पर चुनाव में मुख्यमंत्री के लिए बुलाया। जिसको भी हमने कहा चीफ मिनिस्टर के लिए इनवाइट किया जाता है, एक संभावना बन जाती है कि वो वहाँ पर एमएलएस को मैनेज कर सकते हैं। इसी तरीके से कर्नाटका में जब वहाँ चुनाव हुआ तो लार्जेस्ट, सिंगल लार्जेस्ट पार्टी अब की बार बीजेपी थी और कांग्रेस जो है इलेक्शन के बाद जेडीएस के साथ वहाँ पर अलायंस करना चाहती थी।
तो गवर्नर ने अब की बार वो गोवा वाला नियम नहीं लागू किया, गवर्नर ने अब की बार कर्नाटक में जो लार्जेस्ट पॉलिटिकल पार्टी थी उसको इनवाइट किया। तो सवाल यह था कि कहीं पर लार्जेस्ट पार्टी को इनवाइट किया जा रहा है, कहीं पर पोस्ट अलायंस पार्टी को, पोस्ट इलेक्शन अलायंस जो है, पोस्ट पोल अलायंस जो है उनको बुलाया जा रहा है। तो कोई नियम नहीं है, बल्कि मनमाने रूप में यहां पर यह मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है। तो एक तो यहां पर यह देखा जाता है। इसी तरीके से यहां पर जो है, यानी कि चीफ मिनिस्टर का अपॉइंटमेंट कौन डिसाइड कर रहा है, वह स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं, गवर्नर के द्वारा यहां पर डिसाइड किया जा रहा है। तो यह भी जो है एक यहां पर प्रॉब्लम है। इसके साथ साथ क्या है, हाल के समय में अगर देखा जाए इधर भी तो कई और बड़े मुद्दे यहां पर डिस्प्यूट किए आए हैं। कई गवर्नर जो हैं अपनी स्टेट गवर्नमेंट, अपने स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एडवाइस नहीं मान रहे हैं। तो हाल के दिनों में अगर देखा जाए तो रिसेंटली कुछ और ट्रेंड देखे जा रहे हैं। ये सब तो ऊपर वाली चीजें हो गई जो यूनिवर्सल चलती आ रही है कि राज्यपाल द्वारा अपने मंत्रिपरिषद की सलाह स्वीकार न करना, कई जगह पर यह देखा गया। जैसे अब यहां पर जो है कि बिना मंत्रिपरिषद की सलाह के, बिना काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के एडवाइस के केरल में विधानसभा का सेशन जो है वहां पर जो है, सॉरी, बिना मंत्रिपरिषद के सलाह के बावजूद, इन स्पाइट ऑफ मंत्रिपरिषद के सलाह के बावजूद केरल में विधानसभा सत्र न बुलाना, विधानसभा का सेशन नहीं बुलाया गया केरल में। यही स्थिति राजस्थान में हुई, वहां पर भी राज्यपाल ने सेशन नहीं बुलाया, जबकि सरकार कह रही है सेशन बुलाइए, और सेशन बुलाने का अधिकार गवर्नर के पास, लेकिन गवर्नर किसके एडवाइस पे काम करता है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की, और ये एडवाइस बाइंडिंग होती है, लेकिन ऐसा हो रहा है, कंफ्लिक्ट्स वहां पे हो रहे हैं। तो एक तो यहां पर जो है राज्य की सरकार की नीतियों की आलोचना, गवर्नर खुद ही राज्य की सरकार, जैसे केरल के गवर्नर ने केरल गवर्नमेंट की पॉलिसीज का खुलकर वहां पर क्रिटिसाइज किया, राज्य की सरकार की नीतियों की आलोचना, या इसके पहले जब अखिलेश यादव की सरकार यूपी में थी तो रामनाथ कोविंद साहब यहां के राज्यपाल हुआ करते थे और कई बार उन्होंने अखिलेश जी की सरकार की गलत नीतियों का वहां पर मतलब उनकी आलोचना की कि उनकी नीतियां गलत हैं।
तो गवर्नर और मिनिस्टर्स, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, ये तो दोनों एक हैं, माना जाता है कि दोनों के बीच दोनों मिलकर सरकार चलाते हैं। लेकिन यहाँ पर यह देखा जा रहा है कि इस तरीके के कन्फ्रंटेशन आ रहे हैं, तो इसकी वजह से गवर्नर का रोल डिस्प्यूटेड होता जा रहा है। राज्य की सरकार की नीतियों की आलोचना भी यहाँ पर किया जा रहा है। तमिलनाडु में तो अलग ही वहाँ पर खेल हो गया। गवर्नर ने वहाँ पर बिना काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के एडवाइस के एडमिनिस्ट्रेटिव जो ब्यूरोक्रेट्स थे, जो ऑफिसर थे, उनकी मीटिंग बुला ली। अब ये गवर्नर का काम नहीं है, लेकिन इस तरीके से मीटिंग बुलाना कि क्या कर रहे हो, और वो भी रिव्यू करने के लिए, एग्जामिन करने के लिए, तो ये सब यहाँ पर बहुत बड़े पॉलिटिसाइजेशन ऑफ जो ऑफिस है उसको यहाँ पर दिखाई देता है। इसकी एक बहुत बड़ा कारण क्या है, यह जो राज्यपाल का के पद का राजनीतिकरण है, तो यहाँ पर इस डिस्प्यूटेड रोल का, इस विवादास्पद भूमिका का वजह क्या है, इस विवादास्पद भूमिका का कारण क्या है, क्यों वह केंद्र के एजेंट के रूप में अधिक दिखाई देता है? क्योंकि एक तो वह केंद्र द्वारा नियुक्त होता है, ये तो है ही, अपॉइंटमेंट जो है वह सेंटर द्वारा ही होता है, और दूसरा जो है उसका रिमूवल जो है वह राष्ट्रपति के क्या होता है, पास प्रसाद पर्यंत। कभी भी during the pleasure of president, कभी भी उसे हटाए जाने का डर रहता है, तो वह इंडिपेंडेंट अपना रोल प्ले नहीं कर सकता है। तो यहाँ पर जो है यह एक तरीके से, इसलिए यह पॉलिटिकल ऑफिस बन जाता है, इसलिए यह पॉलिटिकल ऑफिस बन जाता है, राजनीतिक पद बन जाता है। क्यों राजनीतिक बन जाता है? यहाँ पर यह देखा जाता है कि जो लोग रिटायर्ड पॉलिटिशियन होते हैं वही राज्यपाल बन जाते हैं। राज्यपाल कौन है? सेवानिवृत्त जो है राजनेता, वही क्या है, उन्हीं को हम बना देते हैं राज्यपाल, गवर्नर बना देते हैं। रिटायर्ड जो है पॉलिटिशियन, एक्टिव पॉलिटिक्स से रिटायर्ड पॉलिटिशियन को हम गवर्नर बना देते हैं, जो पार्टी के लिए लॉयल होते हैं, जो पार्टी के प्रति निष्ठावान होते हैं, न कि स्टेट और कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। उनको लगता है कि ये हमें रिवॉर्ड मिला है। तो ये जो है यहाँ पर इनका यह देखा जाता है। जैसे ही चेंज होता है पावर, सेंट्रल में सरकार बदलती है, राज्यपाल भी बदल जाते हैं। तो इसलिए इनसे यह अपेक्षा की जाती है कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट की पॉलिसीज के, उनके आइडियोलॉजी के अकॉर्डिंग वहाँ पर काम करें। तो इनसे अपेक्षा क्या रहती है, एक्सपेक्टेशन क्या रहता है गवर्नर से, कि वह केंद्र की नीतियों और विचारधारा, केंद्र केंद्रीय सरकार की नीतियों और विचारधारा, सेंट्रल गवर्नमेंट की पॉलिसीज और आइडियोलॉजी के अकॉर्डिंग काम करें, विचारधारा के अनुसार यहाँ पर काम करें।
तो राज्यपाल की स्वतंत्रता जो है, यहाँ पर गवर्नर का जो है, राज्यपाल स्वतंत्र नहीं है संविधान में, और यही वजह है कि ये सारा प्रॉब्लम आ रहा है। गवर्नर का ऑफिस क्यों डिस्प्यूटेड है, ये सारी चीजें यहाँ पर हम देख रहे थे। अब सवाल है कि क्या किया जाना चाहिए, गवर्नर का जो ऑफिस है उसको इंडिपेंडेंट कैसे बनाया जाए या उसका नॉन पॉलिटिसाइजेशन कैसे किया जाए, इसके लिए क्या होना चाहिए। तो राज्यपाल पद के गैर राजनीतिकरण के प्रयास क्या होने चाहिए, ऐसा क्या होना चाहिए कि उसको गैर राजनीतिक बनाया जाए और कॉन्स्टिट्यूशनल हेड ऑफ स्टेट के रूप में उसके रोल को वह बेहतर किया जाए। इसमें कुछ कमीशन और कुछ जुडिशरी के वर्डिक्ट हैं, उनको थोड़ा सा हमें देखना है। पहला सबसे इंपॉर्टेंट है सरकारिया कमीशन। 1983 में सरकारिया कमीशन आई थी और सरकारिया कमीशन ने यहाँ पर जो है क्या-क्या बोला। पहला कि राज्यपाल लोकल पार्टी पॉलिटिक्स से एसोसिएटेड नहीं होना चाहिए, राज्यपाल स्थानीय दलीय राजनीति से संबंधित न हो, स्थानीय दलीय राजनीति से संबंधित न हो। उन्होंने कहा कि यह सोशल या पब्लिक लाइफ में एक इमिनेंट पर्सनालिटी हो, सार्वजनिक क्षेत्र में या सामाजिक क्षेत्र में प्रतिष्ठित व्यक्ति हो, सामाजिक क्षेत्र में प्रतिष्ठित व्यक्ति होना चाहिए जिसकी निष्पक्षता तटस्थता जो है वो लोग वहाँ पर बोलें। जो कंसर्न स्टेट है जहाँ पर गवर्नर को अपॉइंट किया जाना है, वहाँ कंसर्न स्टेट के चीफ मिनिस्टर से परामर्श करके नियुक्ति हो। और इसके साथ-साथ जो है 5 वर्ष का जो इनका टेन्योर है वो कंप्लीट होना चाहिए, उसके पहले इनको हटाया ना जाए यहाँ पर। और यहाँ पर आर्टिकल 356 का जो इस्तेमाल वो लास्ट रिजॉर्ट के रूप में हो, फर्स्ट रिजॉर्ट के रूप में नहीं, फर्स्ट चॉइस नहीं होना चाहिए। यह जो है अंतिम विकल्प होना चाहिए, प्रथम चयन नहीं होना चाहिए, फर्स्ट चॉइस यहाँ पर नहीं होना चाहिए। ये सब कुछ चीजें सरकारिया कमीशन ने कही थी, लेकिन बहुत चीजें मानी गई, बहुत चीजें नहीं मानी गई। अभी जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है पुंछी कमीशन। 2007 में सेंटर स्टेट रिलेशन पर यह पुंछी कमीशन बनाया गया था। इसने कुछ बहुत महत्वपूर्ण चीजें यहाँ पर बोली थी। जैसे उसने क्या कहा कि राज्यपाल की नियुक्ति जो है वो कौन करेगा? तो उन्होंने कहा राष्ट्रपति करेंगे, लेकिन अकेले नहीं करेंगे। राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा एक सेलेक्ट कमेटी के रिकमेंडेशन पर होनी चाहिए, एक चयन समिति की सिफारिश पर होनी चाहिए। अभी कौन करता है? अभी तो केंद्र सरकार राष्ट्रपति को सलाह देती है, लेकिन अब एक सेलेक्ट कमेटी के रिकमेंडेशन पर की सलाह पर या सिफारिश पर जो है होना चाहिए। और इस सेलेक्ट कमेटी में होगा कौन? तो इस सेलेक्ट कमेटी में प्राइम मिनिस्टर होंगे, स्पीकर लोकसभा के, जो वहाँ पर राज्यसभा के चेयरमैन हैं, leader of opposition, both houses के जो लीडर ऑफ अपोजिशन है वो रहेंगे। तो ये एक सेलेक्ट कमेटी होगी, ये सब बैठेंगे, शॉर्ट लिस्ट नाम का किया जाएगा और वहाँ पर मेजॉरिटी से जो है डिसीजन लिया जाएगा कि कौन यहाँ पर गवर्नर इस स्टेट का होगा, कौन वहाँ पर। ये ज्यादा ट्रांसपेरेंट तरीका हो, यानी नियुक्ति प्रक्रिया जो है ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए। इन्होंने कहा था कि नियुक्ति जो प्रक्रिया है वह में पारदर्शिता होनी चाहिए, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। दूसरा इन्होंने कहा था कि राज्यपाल during the pleasure of president नहीं होने चाहिए, संविधान में संशोधन किया जाए। और इन्होंने कहा कि राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत नहीं होने चाहिए, राष्ट्रपति के प्लेजर पर जो है वो नहीं होने चाहिए। और ये अगर हो गया तो राज्यपाल अपने आप इंडिपेंडेंट हो गया, तब तो अपने मन से काम करेगा, किसी पार्टी के लिए, पार्टी के लिए काम नहीं करेगा। प्रसाद पर्यंत न हो, यानी निश्चित कार्यकाल, फिक्स टेन्योर हो, कोई उसके पहले वहाँ पर उनको न हटा सके, सिवाय एक स्थिति में, और वो क्या है? सिवाय महाभियोग के। महाभियोग उनके खिलाफ लाया जा सकता है, हटाना है तो इंपीचमेंट लाओ, और इंपीचमेंट कहाँ लाओ? तो यहाँ पर जो है विधानसभा में लाया जाए, विधानसभा द्वारा यह महाभियोग लाया जाए। तो यहाँ पर इंपीचमेंट आप लेजिस्लेटिव असेंबली में लेकर आइए, पारित कराइए और गवर्नर को हटा दीजिए। अदरवाइज कोई और तरीका गवर्नर को पाँच साल के पहले हटाने का नहीं। एक चीज और इन्होंने कहा था कि राष्ट्रपति के लिए जो आरक्षित विधेयक हैं, प्रेसिडेंट के लिए रिजर्व्ड बिल हैं, आरक्षित विधेयक हैं, इनका जो मैक्सिमम टाइम लिमिट है प्रेसिडेंट के पास आरक्षित विधेयक, वह छह महीने, अधिकतम छह माह तक जो है उस पर निर्णय आना चाहिए। डिसीजन जो है वह छह माह के भीतर निर्णय। प्रेसिडेंट जो है इस पर डिसीजन दे। अब ये नहीं कि ये अंत काल तक रखे रहे। दूसरा, गवर्नर ये जो आर्टिकल 356 का मिसयूज करता है कि रिपोर्ट बनाया कि यहाँ प्रेसिडेंट रूल लगा दो, उन्होंने कहा अगर किसी स्टेट में कहीं एक जगह पर कोई दंगे हो रहे हैं, किसी एक जिले में, किसी दो जिले में, तो पूरे स्टेट पे आप जो है वो सवाल खड़ा करेंगे, ये सही नहीं है। तो उन्होंने एक नया इनोवेटिव जो है आइडिया दिया। पुंछी कमीशन ने कहा स्टेट इमरजेंसी की जगह, स्टेट इमरजेंसी तो रहेगी, डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी लाओ, लोकल इमरजेंसी, स्थानीय आपातकाल का जो है यह अनुशंसा <coughs> स्थानीय आपातकाल का प्रावधान होना चाहिए, provision for local emergency, district emergency district level पर यहां पर हो, ये इन्होंने कहा था। अब ये तो दो कमीशन हो गए जिनको आप आंसर में लिख सकते हैं या यहां से प्रीलिम्स के क्वेश्चन भी बन सकते हैं। अब कुछ जुडिशियल डिसीजन सुनते हैं, न्यायिक निर्णय यहां पर सुनते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट जो डिसीजन रहा है गवर्नर को लेकर वो S R Bommai, S R Bommai versus Union of India बनाम भारत संघवाद, यूनियन ऑफ इंडिया 1994 यहां पर था। यहां पर जो जुडिशरी थी, सुप्रीम कोर्ट था, तो न्यायालय ने केंद्र सरकार द्वारा जो है, जो अपोजिशन पार्टी के थ्रू गवर्न स्टेट हैं और वहां आर्टिकल 356 का मिसयूज है, तो आर्टिकल 356 के मिसयूज पर जो है वार्निंग दी थी, अनुच्छेद 356 के दुरुपयोग पर चेतावनी, कि अनुच्छेद 356 के दुरुपयोग पर चेतावनी कि इसका दुरुपयोग नहीं होना चाहिए। उन्होंने कहा कि जरूरत होगी तो हम इसका जुडिशियल रिव्यू कर सकते हैं, हम इसकी न्यायिक समीक्षा कर सकते हैं। इन्होंने कहा था कि यहां फेडरलिज्म, संघवाद, ये संविधान का आधारभूत ढांचा है, ये basic structure of the constitution है, आधारभूत ढांचा है, इसलिए राज्यों में इलेक्टेड गवर्नमेंट राज्यपाल के द्वारा कमजोर करने का प्रयास वह नहीं होना चाहिए। तो यहां पर जो है ये इन्होंने यहां पर बोला हुआ था। और अच्छी बात ये देखिए कि एस आर बोम्मई केस आने के पहले, ये डिसीजन आने के पहले और बाद कितना कुछ चीजें चेंज हुई है। 1960, 71 से लेकर 1990 तक 63 टाइम्स प्रेसिडेंट रूल इंपोज किया गया था हमारे देश में, तिरसठ बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया था। उन्नीस से लेकर एस आर बोम्मई केस आया 94 में डिसीजन आया था, तो 91 से हम लें अगर 91 से लेकर 2010 तक का अगर हम देखें तो केवल 27 बार प्रेसिडेंट रूल लगाए गए। आप सोचिए अगर उस 20 साल और इस 20 साल में आप देखिए यहां पर, तो उन 20 सालों में तिरसठ बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया और पिछले 20 सालों में केवल 27 बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया। अंदाजा इसे आप लगा सकते हैं कि असर तो पड़ा है बोम्मई केस का। दूसरा, इसी तरीके से रामेश्वर प्रसाद केस आया था। रामेश्वर प्रसाद केस 2005, रामेश्वर प्रसाद केस 2005। इसमें एक बहुत अच्छी बात इन्होंने बोला कि सरकार के विश्वास मत को वह, अ, जो है हाउस पर जो है वो प्रूफ होना चाहिए या गवर्नर के घर पर होना चाहिए, गवर्नर हाउस पर होना चाहिए या हाउस लेजिस्लेटिव जो हाउस असेंबली है, असेंबली के जो है वहां पर में होना चाहिए या फिर गवर्नर के घर होना चाहिए। इन्होंने कहा बहुमत जो मेजॉरिटी, बहुमत का जो है मेजॉरिटी जो टेस्ट है या ट्रस्ट वोट जो है, विश्वास परीक्षण जो है वह विधानसभा के पटल पर होना चाहिए, न कि जो है, न कि जो है वह राजभवन, राजभवन में होना चाहिए। मतलब सब लोग विधायक सीधे चले जाते थे राजभवन में कि हमारे पास इतने लोगों का बहुमत है, तो गवर्नर देखते थे, कहते चलिए ठीक है आप सरकार बना लीजिए। ये गलत तरीका है। गवर्नर को जो है वो परेड कराने की जरूरत नहीं है, गवर्नर अपना विवेक से निर्णय ले और हाउस में यह साबित किया जाए कि इनके पास बहुमत है, इनके पास बहुमत नहीं है। ये मेजॉरिटी जो है वह गवर्नर डिसाइड नहीं करेंगे, कौन डिसाइड करेगा? असेंबली डिसाइड करेगी, हाउस डिसाइड करेगा। ये रामेश्वर केस में एक तो इन्होंने बोला हुआ था। दूसरा एक और चर्चित केस था BP Singhal case. BP Singhal case जो यहां पर आया 2010 में, यहां पर यह इसलिए आया था 2004 में जब एनडीए की सरकार चली गई और यूपीए की सरकार आई, तो यूपीए की सरकार ने जिन जिन स्टेट में एनडीए के द्वारा गवर्नर को अपॉइंट किया गया था, सारे गवर्नर को वह पद से हटा दिया गया। उन सारे गवर्नर ने कोर्ट में यह अपील किया कि क्या सरकारों के बदलने से वह राज्यपाल को हटाया जा सकता है। जब इस पर क्लैरिफिकेशन सेंट्रल गवर्नमेंट से मांगा गया तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा कि जो गवर्नर पुरानी सरकारों के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं वह पुरानी सरकार की आइडियोलॉजी के हिसाब से काम करते हैं, उनकी पॉलिसी के हिसाब से काम करते हैं, और जबकि हमें नई सरकार को अपनी आइडियोलॉजी और अपनी पॉलिसीज के हिसाब से काम करने वाला गवर्नर चाहिए।
यहां पर कोर्ट ने डांट भी लगाई और क्लियरली कहा कि हमारे यहां पर वह गवर्नर जरूरी नहीं कि सेंट्रल गवर्नमेंट की आइडियोलॉजी के अकॉर्डिंग काम करे, उसकी पॉलिसी के अकॉर्डिंग काम करे। गवर्नर एक इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशन है, आप इसको जो है वह सेंट्रल गवर्नमेंट के सबऑर्डिनेट बनाने की कोशिश न करें। इसलिए बीपी सिंघल केस में कहा गया कि आगे से सेंटर में गवर्नमेंट चेंज होने का असर वह गवर्नर के चेंज होने के रूप में नहीं देखा जाना चाहिए, यानी केंद्र में सरकार बदलने को राज्यपाल को हटाने का, रिमूव करने का आधार नहीं बनाया जा सकता। यही वजह है कि 2014 में जब मोदी जी की सरकार आई तो उस वक्त चाहते हुए भी वह राज्यों के जो अलग-अलग कांग्रेस के जो राज्यपाल थे उनको बीजेपी हटा नहीं पा रही थी। वहां पर दबाव डाला गया कि आप लोग रिजाइन दे दीजिए, क्योंकि हम हटाएंगे तो आप कोर्ट चले जाएंगे, और कोर्ट ने पहले ही कह दिया है कि सरकार हटने को राज्यपाल हटाने का आधार नहीं बनाया जा सकता। तो यहां पर जो है कि केंद्र में सत्ता परिवर्तन को राज्यों में राज्यपाल को हटाने का आधार, राज्यपाल को हटाने का आधार नहीं बनाया जा सकता, आधार नहीं बनाया जा सकता। तो ये तो था यहां पर वह जो देखी जाती है, ये तो था गवर्नर और उससे रिलेटेड जो मुद्दे थे। अब एक और दो क्वेश्चन यहां पर, दूसरा राज्यपाल के साथ साथ लेजिस्लेटिव असेंबली और काउंसिल से क्वेश्चन न के बराबर बनते हैं, लेकिन फिर भी कोई भी क्वेश्चन कहीं से भी आ जाए हम वहां पर ध्यान रखें। तो पहला एक सवाल यह बनता है कि सभी स्टेट में बाई कैमरल हाउस क्यों नहीं, सभी राज्यों में बाई कैमरल हाउस द्विसदनीय विधानमंडल क्यों नहीं है, बाई कैमरल लेजिस्लेचर क्यों नहीं है? यह एक जरूरी प्रश्न है। कुछ ही राज्यों में काउंसिल है, कुछ राज्यों में नहीं है। अब इसकी एक बड़ी वजह यह है कि जिन राज्यों का साइज पॉपुलेशन और ज्योग्राफी वाइज बड़ा होता है, जहां पर इश्यूज ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, वहां दो हाउसेस अगर रहेंगे तो बिल पर अच्छा हेल्दी डिबेट डिस्कशन हो पाएगा, अच्छे रिजल्ट वहां पर निकल के आएंगे। जिन स्टेट में साइज छोटा है, इश्यूज कम है, उन्हें दो दो हाउस की जरूरत नहीं है, एक ही हाउस के पास इतना सफिशिएंट टाइम होता है कि वो अच्छे तरीके से बिल पर डिस्कस डिबेट कर लेते हैं और वहां पर दूसरे हाउस की जरूरत नहीं पड़ती। तो पहला जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, तो यहां पर जो है कि जिन राज्यों में जिन राज्यों में अधिक जनसंख्या या जो है विशाल भूगोलिक क्षेत्र, वहाँ जो है यह देखा जाता है। तो यहाँ पर जिन राज्यों में अधिक जनसंख्या या विशाल भूगोल देखा जाता है, वहाँ पर, वहाँ मुद्दों की जटिलता होती है और वहाँ पर हेल्दी जो है डिबेट डिस्कशन के लिए दो हाउस होने जरूरी माने जाते हैं। दूसरा, यहाँ पर जो है सभी राज्यों में जरूरी इसलिए भी नहीं है कि केंद्र की तुलना में राज्यों के पास सीमित विषय हैं, विधि निर्माण के सीमित विषय, मतलब केंद्र 100 विषयों पर कानून बनाता है तो राज्य जो है बासठ विषयों पर विधि बनाता है, और कॉन्करेंट लिस्ट तो है ही। तो वहाँ पर राज्यों के पास इतना वर्कलोड भी नहीं है, इस वजह से भी देखा जाता है। तीसरा, इसलिए भी नहीं बनाया जाता है कि द्विसदनीय विधानमंडल से फिस्कल डिफिसिट बढ़ने का खतरा रहता है। द्विसदनीय विधानमंडल के कारण राजकोषीय बोझ में वृद्धि, फिस्कल डिफिसिट या फिस्कल बर्डन, तो ये जो है वृद्धि होगी। और यहाँ पर जो है ये अननेसेसरी कॉम्प्लिसिटी यहाँ बढ़ाने का एक तरीके का अनावश्यक जटिलता बढ़ती है और विलंब अधिक होता है, डिले होता है, लेजिस्लेचर प्रोसेस और डिले होता है। तो इन वजहों से बहुत से स्टेट ने वो ये डिसीजन लिया कि भाई हम अपने यहाँ सेकंड हाउस नहीं रखेंगे। तो अब लेकिन सवाल यह है कि जिनने रखा है उनके पीछे क्या आधार है? तो द्विसदनीय विधानमंडल जिन्होंने रखा है के पीछे तर्क क्या है, क्या आर्गुमेंट है? जहाँ पर है जो बाइकैमरल हाउस, तो वहाँ पर बोला गया है, पहली चीज है कि लेजिस्लेटिव असेंबली द्वारा जो पारित विधेयक हैं उनको एग्जामिन करने के लिए समीक्षा, जिससे हैस्टी वे में कोई बिल पास न हो जाए, जिससे जल्दबाजी में विधेयक पारित न हो। दूसरा, यह एक परमानेंट हाउस है। एक जो लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाया जाता है वो एक यहाँ पर परमानेंट हाउस होता है और यहाँ पर चर्चा परिचर्चा का स्तर बेहतर रहता है या पॉलिसी कंटिन्यूटी, नीतिगत निरंतरता बनी रहती है और चर्चा परिचर्चा बेहतर होता है, बेहतर चर्चा परिचर्चा हो पाता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, एक ही आपके यहाँ असेंबली है। मान लीजिए कि अब जैसे सिक्किम है, सिक्किम में बत्तीस लोग ही विधायक बन सकते हैं। सिक्किम में और लोग जो है अगर पॉलिटिक्स में आना चाहें तो उनके पास कोई स्कोप ही नहीं है। बत्तीस लोग केवल विधायक बन सकते हैं और बाकी लोग तो बन ही नहीं सकते हैं। सोचिए अगर काउंसिल हो तो वहां पर भी कम से कम बीस लोग और बन सकते हैं। तो ये पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन जो है, राजनीतिक प्रतिनिधित्व जो है, को इंक्लूसिव बनाता है। राजनीतिक प्रतिनिधित्व को इंक्लूसिव इन नेचर बनाता है। कई लोगों को अपॉर्चुनिटी मिलती है पॉलिटिक्स में आने की, यानी कि राज्य में पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन, राजनीतिक भागीदारी और पॉलिटिकल एक्टिविज्म को या दूसरा हाउस अगर बनता है तो वह बढ़ता है और राजनीतिक सक्रियता यहां पर बढ़ती। लेकिन लेजिस्लेटिव काउंसिल की क्रिटिसिज्म क्यों होती है, ये विधान परिषद की आलोचना क्यों होती है? इसके बावजूद दूसरा हाउस क्यों जरूरी है ये तो समझ में आ रहा है, लेकिन लेजिस्लेटिव हाउस काउंसिल की आलोचना क्यों होती है? तो कई बार क्वेश्चन आएगा कि लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है वो एक डिलेड हाउस है, वो उसका कोई काम नहीं है, वो केवल देरी करती है, विलंब करती है। इसके पीछे वजह क्या है? पहला, विधानसभा की तुलना में सीमित शक्तियां इसके पास हैं। विधानसभा की तुलना में कोई प्रभावी इफेक्टिव पावर नहीं है, कोई प्रभावी शक्ति नहीं है।
राज्यसभा तो कई जगहों पर कंट्रोलिंग हाउस के रूप में भी दिखाई देता है, खासकर कंस्टिट्यूएंट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में, लेकिन ये जो है केवल सस्पेंसिव हाउस के रूप में दिखाई देती है। यह केवल विलंबनकारी सदन के रूप में देखने को मिलती, विलंबकारी सदन के रूप में देखने को मिलती। लेजिस्लेटिव काउंसिल को माना जाता है कि ये डिफीटेड जो कैंडिडेट होते हैं उनका हाउस बनता जा रहा है कि चुनाव हार गए विधानसभा में, मंत्री बनना चाहते हैं तो विधान परिषद का सदस्य बन जाइए। तो चुनाव में हारे हुए, विधानसभा के चुनाव में, विधानसभा के चुनाव में हारे हुए प्रत्याशियों के सदन के रूप में इसको देखा जा रहा है और इस वजह से इसकी डिग्निटी पर क्वेश्चन मार्क भी लग रहे हैं। तीसरा, विधान परिषद को क्रिटिसाइज इसलिए भी किया जाता है कि इकोनॉमिक बर्डन, हमारा फाइनेंशियल बर्डन बढ़ रहा है, पूरा एक बिल्डिंग यहाँ पर ऑक्यूपाइड है, उसने स्टाफ वहाँ पर है, सैलरी है, अलाउंसेज हैं, बहुत सी चीजें हैं, तो राज्य के आर्थिक बोझ में वृद्धि हो रही है या राज्य के फिस्कल बर्डन पर, फिस्कल बर्डन जो है वो बढ़ता है इससे। और ये काउंसिल में इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है, यहाँ पर काउंसिल में अप्रत्यक्ष निर्वाचन होता है, और अप्रत्यक्ष निर्वाचन यानी कि ये बहुत ज्यादा रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, इसका मतलब है कि अधिक प्रतिनिधित्वपूर्ण नहीं है, यह सबको रिप्रेजेंट नहीं करती है, एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को, एक सेक्शन ऑफ सोसाइटी को केवल ये रिप्रेजेंट करती है, अधिक प्रतिनिधित्वपूर्ण नहीं। तो ऐसे कुछ सवाल यहाँ पर उठाए जाते हैं जिसके आधार पर वह विधान परिषद को बहुत इफेक्टिव नहीं माना जाता। क्लियर है? तो ये तो था हमारा स्टेट से रिलेटेड हुए जो इश्यूज थे। कल हम लोग जुडिशरी स्टार्ट करेंगे, supreme court, high court, subordinate court, इससे रिलेटेड जो मेंस के क्वेश्चन है, ये सारी चीजें हम लोग फिनिश करेंगे, जिससे कि फिर हम लोग आगे सेंटर स्टेट रिलेशन और पंचायती राज जहाँ पर हमारा खत्म हुआ, यूनियन टेरिटरी और सिटीजनशिप, फिर कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज जितने हैं उनके बारे में हम लोग देखेंगे, पीपल्स रिप्रेजेंटेशन एक्ट के बारे में देखेंगे। ये कुछ कुछ चीजें हैं जो नेक्स्ट हमारे एजेंडे में रहेंगी। कल मिलते हैं, thank you.